गाइस, आज हम PMT, IPMT और PPMT Function का यूज़ करना सीखेंगे। PMT Function की हेल्प से हम अपने लोन की ईएमआई निकाल सकते हैं, साथ ही रेट ऑफ इंटरेस्ट और लोन की नंबर ऑफ इंस्टॉलमेंट निकाल सकते हैं। हमने एक कार खरीदी जिसके लिए हमने बैंक से चार लाख का लोन लिया, जिसके लिए हमें बैंक को आठ परसेंट ब्याज की दर से चार साल में अमाउंट वापस करना है। तब हमें मंथली ईएमआई कैलकुलेट करनी है। तो उसके लिए इक्वल पीएमटी लिखकर ब्रैकेट लगाएंगे, इंटरेस्ट रेट वाले सेल को सेलेक्ट करके डिवाइडेड बाय ट्वेल्व करेंगे। ट्वेल्व से डिवाइड इसलिए करेंगे क्योंकि हमें ईएमआई मंथली कैलकुलेट करनी है। फिर कॉमा लगा के लोन पीरियड वाले सेल को सेलेक्ट करेंगे जिसे हम ट्वेल्व से मल्टीप्लाई करेंगे क्योंकि ईएमआई हमें मंथली कैलकुलेट करनी है। फिर कॉमा लगा के लोन अमाउंट को सेलेक्ट करके ब्रैकेट बंद करके एंटर करेंगे। अब हम EMI with down payment calculate करना सीखेंगे। हमने एक कार खरीदी जिसका प्राइस दस लाख रुपए है, जिसमें हमने एक लाख डाउन पेमेंट जमा कर दी। तब हमारा लोन अमाउंट नौ लाख रुपए बचा। ये अमाउंट हमें नौ परसेंट ब्याज की दर से चार साल में जमा करना है। तो उसके लिए हमें मंथली ईएमआई कैलकुलेट करनी है। तो उसके लिए हम इक्वल के साथ पीएमटी लिखकर ब्रैकेट लगाएंगे, फिर रेट ऑफ इंटरेस्ट वाले सेल को सेलेक्ट करके डिवाइडेड बाय ट्वेल्व करेंगे। ट्वेल्व से इसलिए डिवाइड करेंगे क्योंकि ईएमआई मंथली कैलकुलेट करनी है। फिर कॉमा लगा के लोन पीरियड वाले सेल को सेलेक्ट करके मल्टीप्लाई बाय ट्वेल्व करेंगे। ट्वेल्व से मल्टीप्लाई इसलिए करेंगे क्योंकि लोन पीरियड ईयर्स में है और हमें ईएमआई मंथली कैलकुलेट करनी है। फिर कॉमा लगा के लोन अमाउंट वाले सेल को सेलेक्ट करके ब्रैकेट बंद करेंगे और एंटर करेंगे। देखिए, हमने डाउन पेमेंट के साथ लोन की मंथली ईएमआई कैलकुलेट की। टोटल अमाउंट निकालने के लिए ईएमआई को अड़तालीस से मल्टीप्लाई कर देंगे। अब हम IPMT Function का यूज़ करना सीखेंगे। IPMT Function का यूज़ करके किसी लोन की ईएमआई के इंटरेस्ट अमाउंट को जानेंगे, मतलब किस महीने में हम कितना इंटरेस्ट पे कर रहे हैं। हमारे पास कुछ डेटा दिया है जिसमें हमारे पास लोन अमाउंट है, इंटरेस्ट रेट है, लोन पीरियड है। हमें हर मंथ में पे की गई ईएमआई के साथ पे किया गया इंटरेस्ट पता करना है। तो उसके लिए इक्वल के साथ IPMT लिखकर ब्रैकेट लगाएंगे, फिर इंटरेस्ट रेट सेलेक्ट करके उसे F4 से लॉक करेंगे, फिर डिवाइडेड बाय ट्वेल्व करके कॉमा लगाएंगे, फिर मंथ वाले कॉलम से सेल सेलेक्ट करके कॉमा लगाएंगे, फिर लोन पीरियड वाले सेल को सेलेक्ट करके उसे F4 से लॉक करेंगे, फिर इसे मल्टीप्लाई बाय ट्वेल्व करके कॉमा लगाएंगे, फिर लोन अमाउंट को सेलेक्ट करके उसे F4 से लॉक करेंगे, फिर ब्रैकेट बंद करके एंटर करेंगे। अब ड्रैग कर देंगे। यह देखिए, हमने ईएमआई के साथ किस मंथ में कितना इंटरेस्ट पे किया है कैलकुलेट किया।
अब हम PPMT function का यूज़ करना सीखेंगे। PPMT function का यूज़ करके अपने लोन की ईएमआई में पे किए गए प्रिंसिपल अमाउंट को जानेंगे। PMT function का यूज़ हम ईएमआई कैलकुलेट करने के लिए करते हैं, जिसमें प्रिंसिपल और इंटरेस्ट अमाउंट होते हैं। IPMT function का यूज़ हम किसी भी मंथ का इंटरेस्ट निकालने के लिए करते हैं और किसी भी मंथ का प्रिंसिपल अमाउंट निकालने के लिए हम PPMT function का यूज़ करते हैं। हमारे पास कुछ डेटा है जिसमें हमारे पास लोन अमाउंट है, इंटरेस्ट रेट है और लोन पीरियड है। हमें हर मंथ में ईएमआई के साथ पे किए गए प्रिंसिपल अमाउंट को निकालना है, तो उसके लिए हम इक्वल के साथ PPMT लिखकर ब्रैकेट लगाएंगे, फिर इंटरेस्ट रेट वाले सेल को सेलेक्ट करके F4 से लॉक करके डिवाइडेड बाय 12 करेंगे, फिर कॉमा लगा के मंथ वाले कॉलम से फर्स्ट सेल सेलेक्ट करके कॉमा लगाएंगे, फिर लोन पीरियड वाले सेल को सेलेक्ट करके F4 से लॉक करके मल्टीप्लाई बाय 12 करेंगे, फिर कॉमा लगा के लोन अमाउंट वाले सेल को सेलेक्ट करके F4 से लॉक करेंगे, फिर ब्रैकेट बंद करके एंटर करेंगे, फिर ड्रैग कर देंगे। ये देखिए, हमने ईएमआई के साथ किस मंथ में कितना प्रिंसिपल अमाउंट पे किया है कैलकुलेट किया।